दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते प्यारे दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि लखनऊ में जो Vfs ऑफिस है उसका जो है वर्क प्रोसेस कैसा है, वहाँ पे लोग जो है जो काम करते हैं वो कैसा काम है, यानी वहाँ पे आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं या नहीं करते, उन लोग का बिहेवियर कैसा है, तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में जो है आज की वीडियो होगी। तो ये वीडियो को जो है दोस्तों आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी जो है इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाएगी। क्योंकि जो हमारे दोस्त होते हैं, जो भी हैं, जो लोगों ने जो है फैमिली विजिट वीज़ा जो है भेजा है, जिनको भी Vfs से काम कराना होता है तो उनको इस वीडियो को देख करके हेल्प मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं, दिखा देता हूँ कि मैंने जो है फैमिली विजिट वीज़ा के लिए जो है अप्लाई किया था, उसमें मैंने Vfs का appointment लिया था। तो उसके ऊपर मैंने सारी कैसे फैमिली विजिट वीज़ा लेना है, Vfs का appointment कैसे लेना है, उस पर जो है मैंने सारी वीडियोस बना रखी है। तो आप हमारे चैनल में जा करके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। जो भाई हमारे देख चुके हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर उन्होंने देखा है, जो हमारे नए भाई हैं वो उसको भी जा करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोग को दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जो वीज़ा होता है, जो वीज़ा लग के आता है वो पासपोर्ट के, यानी पासपोर्ट के अंदर जैसे हम लोग का वीज़ा लगता है, जो वर्क वीज़ा होता है वो उस तरह से जो है नहीं लग के आता है। एक कागज़ के जैसा यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरह से जो है लग करके वीज़ा आता है और इसी का जो है सारा चार्ज लिया जाता है। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि जब भी आप Vfs का appointment लेते हैं, appointment लेने के बाद में जब आप वहां पे जाते हैं तो जिनका appointment है सिर्फ उन्हीं को जो है अंदर जाने दिया जाता है, बाकी कोई अंदर नहीं जा सकता है। यानी अगर आप किसी के साथ में, जैसे आपकी अगर वाइफ या कोई भी लेडीज़ आप जिसको बुला रहे हैं, अगर वो आ रही हैं तो जो आ रहे हैं सिर्फ वही अंदर जाएंगे। तो उनको थोड़ा सा जो है ये चीज़ों को ध्यान रखना होगा कि अंदर जाने के बाद में वहाँ पे किन किन चीज़ों का जो है आपको मतलब आपके साथ में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ आप ये ध्यान रखिएगा कि आपके पास में एक दो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो होनी चाहिए जिसको भी आप बुला रहे हैं। उसके अलावा जो है वहाँ पर जब आप जाएंगे तो appointment जो आपने लिया है उसकी जो है कॉपी होनी चाहिए। जैसे जो कलर कॉपी होती है वो रहेगा ज़्यादा अच्छा है, तो कलर में कॉपी होनी चाहिए। उसके अलावा जो है आपका पासपोर्ट होना चाहिए। इतनी चीज़ें रहेंगी। वहाँ आप अंदर जाएंगे, अंदर जाने के बाद में आपसे जो है दस हज़ार पाँच सौ रुपये चार्ज किया जाएगा फिंगर का, और उनका जो वीज़ा का प्रोसेस होता है उसका आपका दस हज़ार पाँच सौ ये और प्लस चार हज़ार रुपये आपसे लिया जाएगा इंश्योरेंस के नाम पे। तो ये जो है साढ़े चौदह हज़ार रुपये वहाँ पे लिया जाएगा। ये तो मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, लेकिन कुछ नई चीज़ें आपको बताते हैं कि वहाँ पे जो है आप लोग जब जाते हो तो वहाँ पे जाने के बाद में आपसे जो है किसी न किसी माइनर सी मिस्टेक निकाल करके आपसे जो है एक्स्ट्रा चार्ज करने की वो कोशिश करते हैं। तो आपको बहुत ही होशियार रहना जो भी जाएंगे, क्योंकि लेडीज़ जो होती है, लेडीज़ थोड़ी सी कम समझदार होती हैं और उनको डरा करके आप बोलिए कि हमारा जो है सब कुछ तो सही, अगर वो कुछ भी कुछ ना कुछ माइनर सी मिस्टेक निकालेंगे, वो कोई माइनर सी भी मिस्टेक निकाल के उसके बाद में कहेंगे अरे आपका तो ये ऐसा हो गया, इसमें जो है इतना पैसा आप दे दीजिए तो आपका हो जाएगा, नहीं वापस जाइए। तो आप जो है थोड़ा जो है माइंड से काम लीजिए, बोलिए भैया हमारा इतनी दूर से आए हैं, या जो भी आप अपने हिसाब से जो है बात करिए, आप आइए नहीं वापस, उनको बोलिए कि हमने सब कुछ सही है, आप देखिए, आप वहाँ पे लगे रहेंगे तो आपका काम हो जाएगा। क्योंकि मेरा एक बार जो है, चलो ये हम मैं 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 मानता हूँ कि एक बार में मेरा जो है थोड़ा सा दिक्कत हुआ था, तो दोबारा जब हमने सब कुछ जो जो उन्होंने बताया वो वो चीज़ें मैंने सही करा दी, तो उसके बाद जब दोबारा गई तो दोबारा में भी छोटी मोटी गलतियां निकालने की कोशिश कर रहे थे। तो मैंने जो है अपनी बीवी को समझा रखा था कि वहाँ जाना तो इस बार जो है वहाँ अड़ जाना। तो इस बार बिना एक्स्ट्रा चार्ज मांगे मेरा जो है काम हो गया। काम होने के बाद में 10 से 12 दिन का जो है प्रोसेस वहाँ पे होता है। लखनऊ लखनऊ से दिल्ली जाता है, यानी दिल्ली मिशन है तो दिल्ली जाने जाना है। दिल्ली जाएगा आपका पासपोर्ट, वहाँ जाने के बाद में वहाँ से जो है वीज़ा उसके साथ में देख सकते हैं, ये पेपर के जैसा जो वीज़ा है ये उसके साथ में आपके घर पे कुरियर के थ्रू आता है। किसी किसी का जल्दी हो जाता है, कभी कभी 3 से 4 दिन में आ जाता है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि 10 से 12 दिन का इसका प्रोसेस है, इतना दिन आपको लग जाएगा। उसके बाद ही आपके हाथ में जो है वीज़ा आएगा। इसको होने के बाद में फिर आप बस टिकट लीजिए और चले आइए। तो अगर किसी को टिकट भी लेना है तो टिकट के ऊपर मैंने वीडियो जो है पुरानी वीडियो आप जा करके देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।